वो और के बाद रेचल अपने हस्बंड के पास आती है, जिस घर में रह रहे थे, उस घर को उसी के ओनर के साथ उन्हें शेर करना पड़ता है, और इसी वज़े से सारी प्रॉलम हुई थी, हस्बंड वाइफ के बीच में भी जैसे चीज़े लग रही थी, वैसी थी नहीं हेलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको The Aftermath, ये 2019 की एक बहुत ये अच्छी ड्रामा मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ, अगर आपको वीडियो अच लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा, बीना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट कर वार अब खतम हो चुकी थी, तो उसके हस्बन ने उसे जर्मनी में बुला लिया, इनके रहने के लिए जर्मनी के बड़े से हाउस को खाली किया जाता है, यहावर अल्रेडी एक बहुत ही अमेर आदमी रहा करता था, इसका नाम था स्टीफन, स्टीफन को अब अपना सामा लेकर डारेटली कैम्स में रहना पड़ेगा, रेचल जब यहावर बहुची तो उसका हस्बन लुईस उसे लेने के लिए आया हुआ था, अभी-अभी जो वार खतम हुए, इन दोनों के लिए बहुत ही हाड़ थी, अब यहाँ पर वो न्यू स्टार्ट करना चाहते है, य लुईस के बारे में वो शेर कर रहे थे, आज कल रेचल ज़रा डिस्टरब रहती है, तो इस वज़े से स्मोकिंग भी करने लग गई थी, अगले दिन जब लुईस अपने जॉब पर गया, तो रेवलुशन करने वाले कुछ लड़के भाह पर थे, जो अभी भी हिटलर को म लिखती है, जिसका नाम है फ्रेडा, फ्रेडा नारास थी, क्योंकि उसका ही घर है, और उसे ही इस तरीके से निकाला जा रहा है, थोड़ी देर में जब लुईस घर पर आया, तो रेचल उसे पुछती है, कि प्रिवेस ओनर यहां से कब जाएगा, लुईस दिल का बहुत ह अच्छा था, वो कहता है, बहुत ही साथा खराख है, अगर हमने स्टीफन और उसकी बेटी को इस तरीके से बहार बेच दिया, तो उनके खाने पिने का भी कोई भी ठीकाना नहीं रहेगा, वो कहता है, हम उन्हें रहने के लिए उपए का फ्लोर दे सकते, रेचल इस पर ग चेयर थी, जो रेचल को थोड़ी भी पसंद नहीं आती, इस पर स्टीफन ने का कि बहुत ही फेमस चेयर है, सबसे जाधा कमफरटेबल, रेचल को ऐसा नहीं लगता, स्टीफन ने का इस चेयर के बनाने के पीछे भी फिलोसोफी है, यहां की सारी चीज़े वो हेट कर रही लुइस कहता है कि तुम्हें इस तरीके से बातें नहीं करनी चाहिए, एक्चुल में जब वार चल रहा था, तो इनके बेटी की एक बॉम की वज़े से टेथ हो गए, इसी वज़े से रेचल बहुत ज़्यादा डिस्टरब है, बात लेते वक्पी वो रो रही थी, इसे घर पर आई तो स्टीफन की बेटी घर का पियानो बजा रही थी, स्टीफन उसे उपर बेचता है और सौरी कहता है, स्टीफन ने रेचल से कहा कि उसकी मदर का है, स्टीफन ने कहा कि उसकी वार में टेथ हो चुकी है, रेचल को इसके लिए बहुत बुरा लगता है, स्टी और फ्रेटाओं को इंफ्लिएंस करता है निकसिन में रेचल और लुईस के बास उनके फ्रेंड आये हुए थे फ्रेंड ने कहा कि तुम स्टीफन को अब भी घर में क्यों रहने दे रहे हो वो शायद तुमारे खिलाब ब्लान बना रहा होगा मेभी वो अब भी हीटलर को मान लुईस कहता है आप इस तरीके से लोगों को जैज नहीं कर सकते मैंने उसकी आखों में देखा है वो हमें नहीं मारना चाहता लुईस के फ्रेंड को अभी भी स्टीफन पर शक था तुसे इंक्वारी के लिए बुलाय जाता है उससे वो पूछते तुमारी फैमिल हीटलर क लिए गन सब्या सप्ञार करने में इनवाल थी, इसके बारे में तुम क्या कहना चाहते हो ? स्टीफन ने कहा क्यों मेरे फाधर- इन-लोग का बिजनिस था, इससे मेरा कोई भी देना देना नहीं है वो उससे वार के बारे में पूछते है civ स्टीफन ने कहा, वार में मेरी वाइफ की डेथ हो चुकी थी, अफकोस मैं उससे हर्ट हो, स्टीफन को जादा बुरा ना लगे, तो इसलिए लुईस यहाँ पर ही इन्वेस्टिकेशन बन कर देता है, स्टीफन के आइडेंटिटी के वेगरा पेपर्स अब भी गवर्मेंट के पास थे, अब तक उन्होंने उसे अप्रू नहीं किया है, इसी के पैरलल में हम देखते है, ग्रेटा घर में सारी चीज़े देख रही थी, इन चीज़ों में रेचल ने लुईस को दिया हुआ एक कीफ्ट था, इसमें उनकी और उनके बेटे की भी फोटो थी, ये ग्रे करती हो, तो यहां से निकाल क्यों नहीं देती है, अगर तुम्हें रिजन नहीं मिल रहा, तो मैं तुम्हें रिजन दे देता हूँ, वो रेचल के पास आ गया, और उसे किस कर लेता है, गुसे में वहाँ से चला गया, रेचल कुछ भी बोल नहीं पाई, नेक सिन में हम दे उसके पास आता है अच्छे से म्यूजिक लगाया हुआ था ये एक दूसरे के साथ इंटीमेट होना चाहते थे पर लुईस को तभी कॉल आ गया सीटी में प्रोटेस्ट चल रहा था तो वहां उसे जाना पड़ता है प्रोटेस्ट करने वाले लोगों ने लुईस पर भी हमला कर दिया पर वो सिर्फ उन लोगों को हेल्प करना चाहता था आज रात भी स्टीफण बाहर था वो सिर्फ वहां से गुजर रहा था फिर भी च्वाब करने के लिए कहा पर ये फ्रेंड मानता नहीं इन दोनों में फाइट होने वाली थी पर सारे लोगों ने स्टीफन को रोक लिया स्टीफन की सरबर बड़ी चोट थी तो रेचल ने देखा और उसे मलम पट्टी कर दिया स्टीफन ने कहा कि तुम उझे इग्नोर कर रेचल कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये दोनों करीब आ गए थे तो इंटीमेट होने लग जाते है तब ही ने लुईस की गाड़ी का आवाज आया और इन्होंने अपने आपको रोक लिया लुईस भी जादा कुछ शक नहीं करता अगली दिन बात्रों में रेचल ने उसे दिया हुआ गिफो चेक कर रहा था तो उसे मिल नहीं पाता उसने फ्रेडा से पूछा क्या तुमने उठाया था उसमें मेरे बेटी की फोटो है क्या तुम मुझे वापस कर सकती हो पर फ्रेडा उसे इग्नोर करकर चली गी जब लुईस और रेचल एक साथ है तो रेचल न मुझे जाना जरूरी था वो इस पर जादा बात नहीं करना चाता तो यहां से चला जाता है पाच्छे दिनों के लिए लुईस को काम पर दूर जाना पड़ता है एक साम रेचल बहुत ही अकेली पड़ गई थी वो पियानों बजाने लग जाती है ये वही दून थी जो नोट बजा नहीं पाता था उसे अपने बेटी की बहुत याद आ रही थी तो वेसी ओर रोने लग गए स्टीफन विरुस के पास आया और उसे सहारा देता है अगली दिन रेचल ने स्टेफन और फ्रेडा को ब्रेकफास्ट के लिए बुला है इविनिंग में सब मूवी द देख सकते हैं कि अलवर्ट का भी फोटो है फ्रेडा का बॉइफरेंड पैरलल में रेचल और स्टीफन एक दुसरे के साथ मज़े कर रहे थे स्टीफन रेचल से कहता है तुम मेरे साथ खुश हो तुमारे चेरे पर स्माइल है जब से तुम यहाँ पर आई तब से तुमने कभी अभी स्माइल नहीं किया था मैं अभी हाँ से दूर चले जाने वालो माउंडन्स में रहने वालो एक अच्छा सा घर बिल्ट करूंगा जहां पर तुम भी मेरे साथ आ सकती हो रेचल कहती कि अब तक तुम्हें तुम्हारे पेपर्स नहीं मिले है स्टीफन कहता है कि कि यह सब हो जाएगा नेक्सिन में देखते है कि फ्रेडा जब अलवाट के पास आई हुई थी तो उससे वो लुईस के बारे में पूछ लेता है हमेशा उसे लुईस के बारे में सारी इंफॉर्मिशन जाननी थी स्टीफन को उसके वेपर जल से जल मिल जाए इसलिए देने के लिए उसने स्टीफन को भी नीचे बोला है उसने कहा कि अब हम दोनों फिर से इंग्लंड वापस जाने वाले हैं रेचल भी पहले यही चाहती थी पर अब स्टेफन की वज़े से बहुत ज़्यादा कन्फियूज हो गई थी आज राते दोनों पार्टी पर जाने वाले थे इसकी information फ्रेडा अलबर्ट को दे देती है पार्टी में जाने से पहले रेचल स्टेफन से चुप चुप कर मिली स्टेफन कहता है कि उससे बता दो रेचल डर रही थी पर स्टेफन बता देगा इससे पहले उससे ही बताना था रेचल और लूइस फिर पार्टी मे लुइस का फ्रेंड उसे कहता है अगर तुमें कुछ help की जरूरत थी तुम उसे directly मांग लेते स्टीफन के वेपर इसको अप्रूब करने के लिए तुमारी वाइव को भेजने की क्या जरूरत थी इस बात से लुइस को रेचल पर शका आ गया वो जिस तरीके से बिहेव कर रह गया उसके पास जाकर उसे confront करता है कहता है कि जो भी मैं सोच रहा हो ये क्या सब कुछ सच है रेचल उसे sorry कहती है स्टेफन गुस्सा था तो रेचल ने का हमारे बेटे की डेथ हो जाने के बाद सब कुछ बदर गया था तुम मुझे छोड़कर चले गए थे हमारे बेटी क देथ के लिए तुम मुझे दोशी मानते हो वो गुस्से में यहां से जा रही थी तो लुईस भी उसके साथ आता है अचानक से अलवर्ड ने इन पर हमला कर दिया एक आत्मी मारा जाता है और लुईस ने अलवर्ड का पीछा किया अलवर्ड भागते बागते एक स्नो से भ पुशिश करती पर वो खुद भी टूप जाती इस वाज़े से लुईस ने उसे बचा लिया घर पर आने के बाद लुईस रेचल से कहता है तुम कुछ न्यू स्टार्ट करना चाहती थी एक नई लाइफ ये करने के लिए मैं तुम्हें ब्लेम नहीं कर सकता शायद ये सब मेरी इगल थी है फ्रेडा रोतरोते स्टीफन के पास आती है स्टेफन उसके लिए वरीड था कहता है मैं हमेशा तुम्हें प्रोटिक करूंगा मुझे तुम्हें सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए तुम मेरे लिए बहुत इंपॉर्डन्ट हो वो कहती है कि मैं मदर को ब जाते जाते रेचल लुईस के पास आये लुईस पूछता है हमारे बेटे की डेट कैसी हुई थी रेचल कहती है पॉन्सपोर्ट में उसकी इंस्टन डेट हुई थी उसे ज़्यादा तकलीफ नहीं हुई लुईस कहता है मुझे कभी भी तुम्हें छोड़कर जाना नहीं पर मुझे जाना पड़ा जब भी मैं तुम्हें देखता था तो हमारे बेटे की मुझे याद आती थी तुम्हारा हसना तुम्हारा वोईस सब कुछ मुझे उसकी याद दिलाता था ये कहकर लुईस रोने लग गया रेचल भी उसे हग कर लेती है इसके बाद वो स्टेफन के साथ चली गई लुईस उपर आता है अपने बेटे का शर्ट देखकर बहुत रोता है स्टीफन और लुईस की ट्रेन निकलने वाली थी पर रेचल अपना माइंड चेंज कर लेती है स्टीफन कहता है कि ब्लीज ऐसा मत करो मुझे तुम्हारी जरूरत है तुम फिर से लगा लेता है जो भी हुआ इसके लिए एक दूसरे को नोंने माफ कर दिया अपने बेटे की गुज़र जाने के पाद ये दोनों पेन में थे और इसी वज़े से इस तरीके से बिहयो कर रहे थे जब सही तरीके से इक दूसरे से इन्होंने बात की तब रियलाइस किया कि द अगले थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया